हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Gail India के साथ में टोटल में 10 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है Aditya Birla Sun Life AMC limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है A B S L A M C. कल के ट्रेडिंग सेशन यानी कि फ्राइडे के दिन ये कंपनी का जो शेयर है पॉइंट सेवन टू परसेंट हमें करेक्ट होता हुआ देखने को मिला और फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी सिक्स रुपीज़ के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो Aditya Birla Sun Life AMC ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थर्टीन पॉइंट फाइव जीरो रुपीज़ का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में साढ़े तेरह रुपये यानी कि तेरह रुपये पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। और एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है, इसी चलते इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है, बट देखा जाए डिविडेंड काफ़ी ज़्यादा शानदार अनाउंस किया गया है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एम फेजेस लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है M P H A S I S. कल के ट्रेडिंग सेशन यानी कि फ्राइडे के दिन इस कंपनी के शेयर के अंदर में हमें तीन परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था two thousand two hundred and ninety nine rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो एम फेजेस ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फिफ्टी फाइव रुपीज़ का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में पचपन रुपये का डिविडेंड दिया जाएगा। अगेन ये भी काफ़ी बढ़िया डिविडेंड है और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है पोनी शुगर्स लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है P O N N I E R O D E. कल के ट्रेडिंग सेशन यानी कि फ्राइडे के दिन इस कंपनी के शेयर के अंदर में हमें ढाई परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली, जो कि एक ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से काफ़ी अच्छा मोमेंटम है। और इस कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था फोर हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव रुपीज़ का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है सेवन रुपीज़ का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में सात रुपये का डिविडेंड दिया जाएगा। अगेन इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा because जैसे ही एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट आ जाएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एक्सीता कॉटन लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है ए एक्स आई टी ए। कल के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का शेयर लगभग एक परसेंट हमें करेक्ट होता हुआ देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था twenty three point three five rupees का था। कहीं ना कहीं आप इसे पेनी स्टॉक की कैटेगरी में काउंट कर सकते हैं। बाकी कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो रुपीज़ का।
आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 10 पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। अब एक पेनी स्टॉक से इससे ज़्यादा डिविडेंड हम एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते। बाकी ये फाइनल डिविडेंड रहेगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फिलहाल अभी अपकमिंग में है, तो जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है प्रीमियर एक्सप्लोजिव्स लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है P R E M E X P L N. कल फ्राइडे के सेशन में कंपनी का जो शेयर है हमें साढ़े चार परसेंट की तेज़ी दिखाता हुआ देखने को मिला, जो कि एक ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया और काफ़ी पॉजिटिव मोमेंटम है। कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था two thousand six hundred and eighteen rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है टू इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो शेयर्स हैं तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पाँच पाँच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है फिलहाल अभी अपकमिंग में है, जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है रेमस फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था कल के सेशन पे seven thousand eight hundred and thirty eight rupees का था और कंपनी का शेयर एकदम फ्लैट क्लोज होता हुआ हमें देखने को मिला। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे stock Bonus अनाउंस कर दिया है थ्री इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको तीन शेयर्स एज अ Bonus मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो चार शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में तीन शेयर्स का Bonus दिया जाएगा। और इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी अभी फिलहाल अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है निधि ग्रेनाइट्स लिमिटेड। कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है five one two one zero three. कल फ्राइडे के सेशन में कंपनी के शेयर पे फिर से हमें पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगता हुआ देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था two hundred and sixty seven rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो निधि ग्रेनाइट्स ने जो है यहाँ पे stock Bonus अनाउंस करके रखा है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स होंगे वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे, because आपके पास में कंपनी के जितने भी शेयर्स होंगे उतने ही शेयर्स का आपको Bonus दिया जाएगा। और इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेकेंड ऑफ मे यानी कि दूसरी मई की रहने वाली है। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Gail India limited company का जो एनएससी कोड है वो है जी ए I L. कल फ्राइडे के सेशन कंपनी का जो शेयर है एकदम फ्लैट हमें क्लोज होता हुआ देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था टू हंड्रेड एंड एट रुपीज़ का था। अब Gail India की तरफ से एक काफ़ी बड़ी एंड एक काफ़ी पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे मॉर्गन स्टैनली करके एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म और एक काफ़ी जाना माना फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। हाँ, इंडियन नहीं है, फॉरेन बेस्ड है। स्पेसिफिकली बताऊं तो यूएसए बेस्ड है and all over the world काफ़ी ज़्यादा जाना माना और काफ़ी ज़्यादा वेल रिप्यूटेड है। अब मॉर्गन स्टैनली ने जो है यहाँ पे Gail India के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया गया है टू हंड्रेड एंड फिफ्टी फोर रुपीज़ का दिया है। तो लगभग टू हंड्रेड एंड एट रुपीज़ से लेकर के टू हंड्रेड फिफ्टी फोर रुपीज़ तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे मॉर्गन स्टैनली एक्सपेक्ट करके चल रहा है Gail India के शेयर के अंदर में। ये अपने आप में ही लगभग पच्चीस परसेंट का अपसाइड मोमेंटम बन जाता है एंड एक अच्छा खासा टारगेट यहाँ से आपको मिल जाएगा। अब मॉर्गन स्टैनली कोई छोटा मोटा ब्रोकरेज फर्म नहीं है, काफ़ी ज़्यादा जाना माना एंड एकदम टॉप लेवल का ब्रोकरेज फर्म है। तो यह कोई भी ऐसा सेटअप या फिर कोई भी ऐसी बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन ऐसे ही हवा में नहीं दे देंगे, एक प्रॉपर रिसर्च और एक प्रॉपर एनालिसिस के बाद में ही देंगे। और साथ ही साथ में अगर आप Gail India को देखेंगे तो कंपनी कहीं ना कहीं अपने एक्सपेंशन की तरफ फोकस करती हुई नजर आ रही है और फंडामेंटली फाइनेंशियली तो कंपनी ऑलरेडी स्ट्रांग है एंड पीएसयू यूनिट होने की वजह से गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर का ट्रस्ट यहाँ पे हमेशा बना रहता है। तो ऑल ओवर कंपनी के अंदर हमें कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। अभी एक अच्छे खासे प्राइस के ऊपर में आपको कंपनी का शेयर मिल जाता है एंड ये जो टू फिफ्टी फोर रुपीज़ का टारगेट है आपका मिड टर्म का टारगेट रहने वाला है एंड मिड टर्म के अंदर में डेफिनेटली ये जो टारगेट है आपको काफ़ी ईजिली अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो डेफिनेटली Gail India के शेयर के ऊपर में आपकी नज़र बना के रखिएगा एंड आपके वॉच लिस्ट के अंदर में डेफिनेटली इसे ऐड कर लीजिएगा। ये एक ऐसा स्टॉक है जिसको आपको बिल्कुल भी मिस आउट नहीं करना चाहिए। तो ज़रूर से कंपनी के शेयर पे आपकी नज़र रखिएगा और Gail India के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही दस स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर। Till then bye.